तो दोस्तो इस वीडियो में हम सेखने वाले हैं कि अपने नोटिफिकेशन बार में हम कैसे देखें कि हमने आज की दिन में कितना डाटा यूज किया है और कितना बाकी है तो अगर आप भी कुछ इस तरह से अपने नोटिफिकेशन बार में चेक करना चाहते हो आज का डाटा की हमने कितना यूज किया है कितना बचा है तो इस वीडियो को पूरा देखना क्योंकि इस वीडियो में आपको एक ऐसी सेटिंग बताऊंगा जिसकी मदद से कि आप बहुत असानी से पतर लगा सकते हो कि मेरे पास अभी कितना डाटा बचा है और मैंने कितना यूज किया है तो दोस्तो चलो अब इस वीडियो को शुरू करते हैं बिना किस देरी के एड बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ दोस्तो आपको मैं यहां पर नोटिफिकेशन बार में दिखा दूँ कि दोस्तो मैंने इसको यहां पर बंद कर दिया है जिसकी मैं आपके सामने इसको यहां पर एक्टिवेट करके दिखाऊंगा यहाँ पर यह data मेरा show करेगा कि कितना GBAB use हो रहा है कितना MB use हो रहा है आपको सबसे पहले क्या करना है कि आपको अपने phone की setting में चले जाना है जिसी कि आप में setting में click करता हूं उसके बाद दोस्तों आपको आपको SIM card and mobile data के उपर आपको click करना है इसके उपर में आपके click करता हूं फिर आपको यहाँ पर हलिके से नीजी आना है दोस्तों यहाँ पर होगा data uses आपको इसके उपर click करना है उसके बाद दोस्तों यहाँ पर होगा mobile data limit आपको इसके उपर click करना है उसके बाद दोस्तों यहाँ पर होगा daily mobile data limit तो आपको इसके उपर क्लिक करना है और दोस्तों यहां पर होगा 10 MB, 40 MB, 100 MB, जितनी भी आप यहां पर लिमिट डालना चाहते हो, जितना भी आपको data मिलता है, तो उस हिसाब से आपको यहां पर GB अपनी select करनी है, अगर आपको 1 GB data daily मिलता है, तो आपको 1 GB select करनी है, अगर don't remind है, तो यहां पर मैं set कर देता हूँ 5 GB, तो यहां पर मैं जैसे ही 5 GB select करूँगा, उसके बाद आप देख सकते हो, कि जैसे मैं आपर notification बार में आता हूँ, यहां पर 1.15 GB users यह दिखा रहा है, तो दोस्तों इस तरह से आप इस option को enable कर सकते हो, तो अगर आपकी इस वीडि लोगों यहीं समापत करते हैं, टेड़ा बाई, टेक के और